कटनी से सपना जाने वाली मोमू ट्रेन के यात्री मंगलवार को उस वक्त सदमे में आ गए जब ट्रेन अपने स्टॉप लगरगमा स्टेशन पर रुकने वाली थी लेकिन वह प्लेटफॉर्म में न रुक कर बीच की मुख्य लाइन में ही रोक दी गई यह इसलिए हुआ कि प्लेटफॉर्म पर दोनों और मालगाड़ी खड़ी जिसके बाद मुख्य लाइन पर ट्रेन से यात्री उतरने लगे और वे फस गए और आखिर पट्री कैसे पार करें जिसके कारण कई यात्री दुरगटना का सिकार होते होते बाल बाल बचे हैरानी की बात यह रही कि इतनी वड़ी लापर वाही के बाद सतना का रेलवे प्रसासन अंजान रहा पूरे मामले में सतना छेतरी प्रवंधक आसीश रालवानी ने जाँच की बात कही है कटनी सतना रेल खंड में सतना के पास लगरगमा इस्टेशन छोटा इस्टेशन है जहां यात्री सुविधाएं तक नहीं है यहां केबल पैसेंजर ट्रेन ही रुखती है लेकिन इसका मतलब मुख्य लाइन में ट्रेन रोक देना कहां कनिया में जिसे लेकर रेल यात्रियों ने भी सवाल खड़े किये हैं वही सवाल यह उठाय जा रहा है कि प्लेटफॉर्म खाली नहीं था तो ट्रेन को स्टेशन कैसे आने दिया गया इस दवरान दोनों तरफ माल गारी खड़ी थी दो ट्रेनों के बीच यात्री मौमो ट्रेन से उत्रे हैरानी की बात यह है कि ट्रेन पार करना अपराध होने के बाबजूद ट्रेन ट्रेक पर ही खड़ी रही इस दवरान कोई हाथसा भी हो सकता था इमर्पें चूर लगेच अने चैनल क्कश कॉपएवरे बात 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 बात